मार्केट में कुछ बेतरी नदर आती है लेकिन मार्केट नेगेटिव सेंट्रिमेंट मुसलसल शो कर रही है इस वक्त मार्केट जो है वो 6 पॉइंट कमी के साथ ट्रेट कर रही है ब्रेक से पहले 15 पॉइंट की कमी के साथ ट्रेट कर रही है अब मार्केट में थोड़ी सी बेतरी नदर आई है 6 points के साथ हमें जो है वो कमी के साथ trade करती हुए नज़रा रही है 3266 पे highest market ने 13306 लगाया है और low 13233 लगाया है market ने volume leaders हमारे sgad 9 और trg पाकिसान एंग्रो पॉलीमर और इसके इलावा world call telecom ये हमारे जो है वो हमें volume leaders नज़रा रही है और तमाम जो तफसिलात हैं वो सबके सामने हैं बेरुनी कर्जों के इलावा अंदरुनी कर्जों का जो ग्राफ है वो भी बढ़ता चला जा रहा है जोलाई 2011 से 11 मार्च 2012 तक हकुमत मुकामी बेंकिंग सिस्टम से जो बजेटिंग सपोर्ट की मद में 933.753 अरब रुपे कर्जा ले चुकी है जबके गुजिश्टा साल इसी अरज़े में 444.113 अरब रुपे कर्जा लिया था इस तरहां अंदरुनी कर्जे के बोच में 110 पीसर इजाफा हो चुका है हकुमत ने सिन्टरल बेंक से जॉलाई से 11 मार्च के दुरान जो बजेटिंग सपोर्ट के लिए 224.248 अरब रुपे कर्जा लिया जो के गुजिश्टा साल के मुकर्ण अरसरे में 115.952 अरब रुपे था इस तरह हमें सिन्टरल बेंक से लिए गए कर्जे में 93 फीसद इजाफा नज़राता है हकुमत की सिन्टरल बेंक से जो बौरिंग है अभी तक वो अंडर कंट्रोल है जिसकी बिनापर मॉनिटरी पॉलिसी में डिसकाउंट रेट को मुस्तेकम रखा गया है अगर कमर्शल बेंकों से लिए गए कर्जों का जाहिजा लें तो हकुमत जोलाई से 11 मार्च 2012 तक 709.5 एक रब रुपे कर्जा ले चुकी है जो के गुज़िश्टा साल इसी अरसे में 328.168 रुपे था और हकुमत इस साल की जो बॉरिंग लिमिट है उसको बूर कर चुकी है जो के कमर्शल बेंकों के लिए 308 अरब रुपे रखी गई थी नाजरीन स्पेशल रिपोर्ट जो के हमने आपके साथ शेयर की है पाकिसान का बढ़ता हुआ अंदरूनी कर्जा काफी इसमें डिटेल डिसकेशन जो है वो की गई है और किस किस तरीके से जो हमारा मुलक कर्जों के बोज़ तले दबता जा रहा है तमाम तफसिलाद इसमे झाल यह नाजिन करंसी औंड कमोडिटी रेट्स आपने जो है वो मुलाहिज़ा किया मार्किट इस वक्त सिक्स पॉइंट कमे के साथ ही हमें ट्रेट करती हुए नजर आ रही है मार्किट में नेगेडिव सेंटिमेंट हमें नजर आ रहा है वॉलियम में हमें तोड़ी सी तबदिली आती हुए नजर आ रही है वॉलियम में जो है जो है जो है बो तोड़ा इजाफ में नजर आ रहा है लेकिन यह एजाफ में wsट चार पॉइंट में की साथ मार्केठर में ट्रेट करते हुए नदर आ रही है चीन की मैनीफेक्चरिंग चार महीने की कम-तरी सथा पर पहुंच गई है ये एक स्पेशल रिपोर्ट है । ये भी आपके साथ आज आजशी के प्रोगर्राम मेंडिसकस करेंगे कि चीन की जो मैनिफेक्चिरिंग है वो चार महीने की कम तरीन सता पर पहुंच गई है HSBC की जारी करदा रिपोर्ट में दुनिया की दूसरी बड़ी महिशत की सुसरफतार और कम शरह नमू पर ख़चात जाहिर किये हैं चीन में मैनिफेक्चिरिंग सरगर्मिया चार माह की कम तरीन सता पर पहुंच गई है HSBC के जो पर्चेजिंग मैनेजर इंडेक्स की वैल्यू मार्च में अरतालिस चारिया एक है जबके फरवरी में PMI 49.46 था अगर PMI की जो रिडिंग है वो 50 से ज्यादा हो तो एकॉनमी की जो एक्सफेंशन है उसको जाहिर करती है और 50 से नीचे वैल्यू हो तो एकॉनमी की जो कंस्रक्शन है उसको जाहिर करती है चाहना की मैनिफेक्चिरिंग सरगर्मिया मसलसल पांच माह से कंस्रक्शन में है और H.S.B.C. के चीफ एकॉनमिस्ट के मताबिक मुकामी मांग और बरामदारत में कमी के बाइस चीन में मैनिफेक्चिरिंग कम हो रही है मस्तक्बिल करीब में ग्रोथ मज़ीद कम हो सकती है और क्यूंके नए एक्सपोर्ट और्डर्स में कमी आ रही है तो गुजशता साल चीन में महिशित की च्वरानमू 9.2 फीसद थी क्योंके 2010 के 10.4 फीसद डीपी से कम हुई थी और इस साल हकूमत ने जीडीपी का टार्गेट 7.5 फीसद रखा था नाज़िन फरवरी में PMI 49.6 था अगर PMI की जो रीडिंग है वो 50 से ज्यादा हो तो एकॉनोमी की जो एक्सपेंशन है उसको जाहिर करती है जी नाज़िन ये चीन की एक स्पेशल रिपोर्ट थी चीन की मेनेफेक्ट्रिंग जो है वो चार महीने की कम तरीन सता पर पहुंच गई है H.S.C.B. की जो जारी करदा रिपोर्ट है उसमें दुनिया की जो दूसरी बड़ी महिशत है उसकी सुसर्फतार और कम शर्ण अमूपरा खर्चात जो हैं वो जाहिर किये जा रही है और एकॉनोमी की जो एक्सफेंशन है उसको ये चीज़ जाहिर करती है और पचास से नीचे अगर इसकी वैल्यू हो अगर पी एम आई की जो रीडिंग है उसकी बात हो रही है अगर ये पचास से नीचे हो तो एकॉनोमी की जो कॉन्ट्रक्शन है ये उसको जाहिर करती है लो लेवल मार्किट ने लगाया है वो तेरहजार दोसो तेईस लगाया है तो कुल मिला के मार्किट जो है वो सतर से पिचतर पॉइंट्स के बैंड में मूव करती हुई हमें अतरा रही है तीन सो चौनसिस कमपनीज है जिनकी शेयर में हमें अधिविटी नजर आई है ग्यार उसके वज़ा भी यह है कि जो सेलिंग प्रेशिर मार्किट में इस वक्त हमें नजर आ रहा है जो इन्वेस्टर्स है वो अपनी पोजिशन जो है वो ओफ लोड कर रहे हैं आज क्या प्रोग्राम का वक्त खत्म हो जाता है अपने फीड़बेक से हमें जरूर अगार पर और कल तक के लिए शविलस तो नापड़ी को अजाज़त दीजिए अला हाफिज झाल है वो जिएलस तो है वो इन्वेस्टर्ण इसलिए वोड़िशन जो है